CBSE Worldz में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम class 8 maths का फोर्थ चैप्टर, इसका नाम है Data Handling, उसकी पेज नंबर 40 पे जो Try these दी है वो डिस्कस करेंगे। अगर आपके पास पुरानी वाली ncert book है तो उसमें आपको ये Try these page number 78 में मिल जाएगी। Question number 1, each of the following pie charts figure 4.2 gives you a different piece of information about your class. तो नीचे जो आपको पाई चार्ट्स दिए हैं वो कुछ इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं आपकी क्लास के बारे में। Find the fraction of the circle representing each of these information. तो जो भी इन्फॉर्मेशन दी जा रही है इन सर्कल्स के अंदर यानी पाई चार्ट्स के अंदर, उसका फ्रैक्शन निकालो, यानी इसको फ्रैक्शन के फॉर्म में लिख कर दिखाओ। तो चलिए दिखा देते हैं। देखो फर्स्ट वाले पाई चार्ट में क्या दिया हुआ है, गर्ल्स और बॉयज़, इनकी इन्फॉर्मेशन दी है कि क्लास की बात कर रहे हैं ना, तो आपकी क्लास में 50% गर्ल्स हैं और 50% बॉयज़ हैं। तो दो इन्फॉर्मेशन दी है, गर्ल्स की दी है, बॉयज़ की दी है, तो दोनों का अलग-अलग हम फ्रैक्शंस निकालेंगे। आप लिखोगे यही जो आपके क्वेश्चन में था, इसी कॉपी करोगे, the fraction of circle representing. पहले गर्ल्स की बात कर लेते हैं, क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, द गर्ल्स, ये इक्वल होगा किसके। देखो यहाँ पर क्या लिखा है, 50% लिखा है ना, परसेंट आप क्लास 7 में पढ़ कर आ रहे हो, परसेंट का मतलब होता है 100 में से, यानी इस परसेंट के साइन को हम हटाएंगे तो डिनोमिनेटर में 100 आ जाता है। ये सिंपल सा रूल है। जैसे मैंने लिखा 71%, तो इसके परसेंट को हम हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, 71 तो ऐसे ही रहेगा, परसेंट हटा तो डिनोमिनेटर में 100 आ गया, सिंपल सी बात। तो 50% है, परसेंट हटाएंगे क्योंकि फ्रैक्शन के फॉर्म में लिखना है, तो ये हो जाएगा इक्वल 50, परसेंट का साइन हटा दिया तो अपॉन 100। अभी 0 0 चला गया, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, तो वन बाई टू ये फ्रैक्शन आ गया। अब इसी तरीके से बॉयज़ का भी निकाल लेना है। Fraction of the circle representing the boys, boys भी आपके 50% है, तो इसका आंसर भी आपका वन बाई टू आएगा। फर्स्ट वाला पार्ट हो गया। अब सेकंड वाले पार्ट में देखो तीन इन्फॉर्मेशन दी है। ट्रांसपोर्ट टू स्कूल, यानी आपके क्लास के जो बच्चे हैं वो स्कूल कैसे आते हैं, वॉक करके आते हैं, साइकिल से आते हैं, बस या कार से आते हैं, वो इन्फॉर्मेशन दी है। वही स्टेटमेंट लिखोगे, the fraction of the circle representing. अब किसकी इन्फॉर्मेशन दी है, transport to school, representing transport to school. कैसे, पहले वॉक की बात कर लेते हैं, यानी स्कूल आया जा रहा है किससे, बाई वॉक, यानी चल के आने वाले कितने हैं, 40% है, यानी 40 अपॉन 100, 0 0 चला गया, टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन, तो टू बाई फाइव आ गया। अब सेकेंड इन्फॉर्मेशन हम साइकिल की बात कर लेते हैं, तो यही लाइन बिल्कुल आप कॉपी कर दोगे यहाँ स्कूल तक, बाई साइकिल, साइकिल वाले कितने हैं, 20%, यानी 20 अपॉन 100, 0 0 चला गया, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, वन अपॉन फाइव आ गया। बस और कार की बात कर लें तो वही सारी चीज़ पूरी लिखोगे बाई तक, बाई बस और कार, बस और कार वाले आपके 40% है, यानी 40 अपॉन 100, 0 0 चला गया, टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन, टू बाई फाइव आ गया। थर्ड वाले की बात कर लें तो आपके क्लास की बात कर रहे हैं, तो दो इन्फॉर्मेशन इसके बारे में दी है, लव और हेट मैथमेटिक्स, यानी कितने लोग को मैथमेटिक्स से प्यार है, मैथमेटिक्स अच्छी लगती है और कितने उससे नफरत करते हैं। तो देखो लव वाला इतना है और हेट वाला आपका 15% है। लव कितना है ये आपको दिया नहीं है, तो याद रखना पूरा जो सर्किल होगा वो आपका 100% बनेगा। जैसे ये वाले केस में देख लो, गर्ल्स और बॉयज़ का मिला दो 50 50 आपका 100। सेकंड वाले में देख लो वॉक साइकिल बस 40 20 40 इसको मिला दो ये भी 100% बनेगा। इसका मतलब ये टोटल भी आपका 100% ही है। तो टोटल आपका लव और हेट मिला ले तो 100% है। लव का निकालना होगा तो क्या होगा, हेट वाले को बाहर कर दो तो ये जो बचा हुआ पूरा है वो लव का आ जाएगा। 100 माइनस फिफ्टीन आपका 85 होता है। तो पहले ये थोड़ा सा हमको करके दिखाना पड़ेगा। अब लिखोगे percentage of students who love mathematics, ये कितना होगा 100% माइनस 15%, तो ये 85% आ जाएगा। अब आप वही लाइन लिखोगे, क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं उनको जो कि मैथमेटिक्स से लव करते हैं, representing those who love mathematics. तो ये कितना होगा, लव वाला भी हमने निकाला 85% यानी 85 अपॉन 100। अब ये 85 देखो 5 से डिवाइड होगा तो डिवाइड कर लो, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, डिनोमिनेटर को भी 5 से डिवाइड करेंगे, फाइव टू ज़ा टेन, ये ट्वेंटी यानी सेवनटीन अपॉन ट्वेंटी आ गया। इसी तरह हेट वाला निकालो, ये पूरी लाइन लिखोगे दोज हु हेट मैथमेटिक्स, तो हेट वाले 15% है यानी fifteen upon hundred, five three ज़ा फिफ्टीन, फाइव टू ज़ा टेन और ये जीरो, तो थ्री अपॉन ट्वेंटी आ गया। तो ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन इसका हो गया। Question number two, answer the following question based on the pie chart given figure 4.3। तो यहाँ पाई चार्ट दिया है, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, उनके आंसर आपको बताने हैं। फर्स्ट वाला पार्ट है which type of programs are viewed the most. तो कौन सा ऐसा प्रोग्राम है जिसको सबसे ज़्यादा बार देखा जा रहा है, तो जिसका परसेंटेज ज़्यादा होगा उसी को सबसे ज़्यादा देखा जा रहा है। तो ये देखो एंटरटेनमेंट वाला 50%, तो इसमें आप लिखोगे entertainment programs are viewed the most. Second वाला which two type of programs have number of viewers equal to those watching sports channel. ऐसे दो प्रोग्राम जिनके जो नंबर ऑफ व्यूअर्स हैं वो बराबर है किसके, उनके जो स्पोर्ट्स चैनल देखते हैं। तो भाई स्पोर्ट्स चैनल वाले कितने हैं, ये देखो 25%। तो ऐसे दो कौन से प्रोग्राम हैं जिनको हम मिला लें तो वो स्पोर्ट्स चैनल के बराबर आ जाए, नहीं 25% के बराबर आ जाए। तो डायरेक्ट ही आप देख के समझ जाओगे कि ये जो आपका इन्फॉर्मेटिव है 10% और न्यूज़ 15%, इन दोनों को जोड़ लोगे तो 25% आ जाएगा। तो आप लिखोगे news and informative programs have number of viewers equal to those watching sports channel. तो ये सेकंड पार्ट हो गया, इसी के साथ ये Try these हमारी कंप्लीट हो गई।
Class 8 की और वीडियो देखना चाहते हो तो इस तरह से आपकी वीडियो चली होगी। पहले वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को Subscribe कर लो, मोर पे क्लिक कर देना है, फिर से मोर पे क्लिक कर देना है तो आपका डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको मेरे WhatsApp Channel का लिंक मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लोगे तो आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहेगी। Don't worry, आपका नाम और फोन नंबर किसी को भी विजिबल नहीं होगा। फिर class 8 की बेस्ट बुक का लिंक मैंने दे दिया है, इस लिंक पे क्लिक करके यहाँ से परचेज कर सकते हो। अब अगर आपको स्टडी मटेरियल चाहिए जैसे नोट्स हो गया, Exercise के solution हो गया, तो मेरी Website विजिट कर सकते हो। और नीचे आओगे तो class 8 maths की chapterwise Playlist मिल जाएगी, जिस चैप्टर की वीडियो देखनी है उसके साथ में जो लिंक है उस पर आप क्लिक करोगे तो उस चैप्टर की प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी। और नीचे आओगे तो और भी जो सब्जेक्ट्स हैं उनकी प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। Okay, thank you.